नमस्कार दोस्तों, मैं भास्कर मिश्रा स्वागत करता हूं हमारे चैनल 7 minute tricks पर। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिए चैनल को, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ज्ञान का सागर हमेशा बहता रहना चाहिए। बेल आइकन यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, उस पर लटक जाइए, जैसे लगातार नोटिफिकेशन मिलते रहे नए वीडियोज़ की और आप तक हमारा ज्ञान पहुँचता रहे। तो सेशन को शुरू करते हैं और देखते हैं आज क्या लाए हैं आपके लिए हम शॉर्ट ट्रिक के सेशन में। और आज है मेरे दोस्तों वो ट्रिक जो कि संबंधित है फोक डांसेस से। हमारे देश में लोक नृत्य की जब बात करते हैं तो अलग-अलग भाषाएं, अलग-अलग क्षेत्र और उनसे संबंधित अलग-अलग फोक डांसेस हैं। तो दोस्तों उन्हीं में से कुछ ट्रिक्स आपके लिए सेशन में उठा के लाए हैं जो आपके एग्जाम में सीधा पूछे जा सकते हैं। कई एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, देखते हैं क्या-क्या खास बातें आपके लिए बना के लाए हैं आज। सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ आज नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट मणिपुर। और जब मणिपुर की बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तो मणिपुर की आ, आ, खास खबरें जो हैं यहाँ पर और जो खास डांसेस हैं वो आपके सामने लगे हुए हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक डांस होता है नुपा। ये नुपा जो है इसे वहाँ पर करताल छोलम भी बोलते हैं या सिंबल डांस भी बोलते हैं। ठीक है बच्चे, ऐसे ही वहाँ पर एक डांस है खम्बा थोईबी, खम्बा थोईबी। अब देखिए नाम जो है वो लैंग्वेज के हिसाब से काफ़ी कठिन लग रहे होंगे आपको, लेकिन याद कैसे करें आप ये बताएंगे आपको बस दो मिनट के अंदर। ढोल छोलोम ये भी एक डांस है वहाँ पर। मणिपुरी रासलीला नाम सुनते ही पता कर लगा लेंगे कि मणिपुर का है, और मणिपुरी ये क्लासिकल डांस है यहाँ का। तो मणिपुर में क्लासिकल डांस भी है दोस्तों। अब याद करते हैं ट्रिक को कैसे दिमाग में बैठाएं। देखिए नूपा की जब बात करते हैं तो मान लेते हैं कि बच्चे इसका नाम है रूपा, ठीक है बच्चे, और उसे छोले बहुत पसंद हैं और ढोल बजाने का भी शौक है उसको। तो नूपा जो है वो क्या करती है, वो खंबे के नीचे, खंबे के नीचे खड़े होकर ढोल बजा के छोले खा रही है। सिंपल सी बात है। देखिए नूपा यानी कि रूपा, खंबा थोईबी यानी कि खंबे के नीचे, ढोल बजाना, छोले खाना। समझ रहे बेटा? देखिए ट्रिक्स जो होती है वो कैसी भी हो सकती है जो आपके दिमाग में बैठ जाए। तो नूपा से रूपा, खंबे के नीचे खड़े होकर ढोल बजाकर छोले खा रही है। ठीक है बच्चे, याद रखिए मणिपुर में कोई भी फोक डांस जिसके नाम में अगर आपको खंबा दिख जाए, कोई भी फोक डांस हो नॉर्थ ईस्ट का हो जिसके नाम में आपको खंबा दिख जाए या फिर छोलोम दिख जाए, समझ जाइएगा मणिपुर का ही डांस है। कुछ ट्रिक्स बनाइए। रूपा यानी कि नूपा, खंबे के नीचे यानी कि खंबा थोईबी, नीचे ढोल यानी कि ढोल छोलोम। इस तरह से आप इस ट्रिक को अपने दिमाग में बैठा सकते हैं और मणिपुर के वो कठिन फोक डांस अपने माइंड में सेट कर सकते हैं और अपने एग्जाम में एक से दो नंबर पा सकते हैं। चलते हैं अगले टॉपिक पर, देखते हैं अगला कौन सा स्टेट है, और वो स्टेट है मेरे दोस्तों असम। इस पर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं और ये ट्रिक तो और भी लाजवाब है। दोस्तों असम में बहुत सारे फोक डांसेस हैं। बिहू, बागरुम्बा, झूमर, झूमुर है एक्चुअल में, झूमुर है, याद रखिएगा, ये थोड़ा सा आपको कंफ्यूज कर देगा क्योंकि झूमुर जो है वो असम में है और झुमैर जो है, झुमैर वो बिहार में है, उड़ीसा, झारखंड, वेस्ट बंगाल।
तो झूमुर और झुमैर में अंतर है, दोनों में डिफरेंस बना कर रखिएगा। ये झूमुर है, ओजापाली, भोरताल, सत्रिया, ये सब क्या है दोस्तों? ये फोक डांसेस हैं असम के। ठीक है बच्चों, कहानी को आगे बढ़ाते हैं, कैसे याद करेंगे। असम की बहू, असम की बहू है, इसका नाम है रंभा, और वो झूमर पहनती है, पल्ला ओढ़ती है, भोर में सती मंदिर जाती है। असम की बहू यानी उसका नाम बिहू है, नाम क्या है? रंभा। असम की बहू यानी कि बिहू, नाम है रंभा यानी कि बागुरुम्बा। झूमुर पहनती है, झूमुर एक बोल सकते हैं कि ऑर्नामेंटल ऑर्नामेंट है, या बात कर सकते हैं कि कोई आ, गहना बोल सकते हैं आप। ठीक है बच्चे, आगे बढ़ जाते हैं। और पहन के पल्ला ओढ़कर भोर ताल यानी भोर में सती मंदिर यानी कि सत्रिया गई। इस तरह से आप फटाफट दिमाग में इसको बार बार दोहरा सकते हैं। असम की बहू का नाम है क्या? रंभा। झूमर पहनती है, पल्ला उड़ती है, भोर में सती मंदिर जाती है। बहू से बिहू हो गया, रंभा से बागुरुम्बा हो गया, झूमुर से झूमुर हो गया यानी कि ओजापाली यानी कि पल्लू, भोर ताल यानी कि भोर, सत्रिया से सती। इस तरह से कहानी को बनाइए और आगे बढ़ जाइए। चलते हैं अगले, अगला कौन सा स्टेट है? अगला स्टेट है दोस्तों कर्नाटक। और जब कर्नाटक की बात करते हैं, यहाँ पर फोक डांसेस को देख लीजिए एक बार, चकरा के न गिर गए तो हम गलत हो जाएंगे फिर, है ना। तो इसीलिए इसके लिए भी शॉर्ट ट्रिक है, आपको सारे नाम याद करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। दिमाग में आपको तीन शब्द याद रखने हैं बस। कोई भी फोक डांस जिसमें कुनिथा एंड में है, क्या लगा हुआ है? कुनिथा। या फिर कोई भी फोक डांस जिसके एंड में आत आ जाता है, आठ, आत, आत समझ लीजिए आठ। या फिर कोई भी फोक डांस जिसमें साले लगा हुआ है, देखिए सेल लगा हुआ है, साले लगा हुआ है, साल कुछ भी बोल दीजिए आप, ठीक है बच्चे। तो ये देखिए सेल यहाँ पर भी है, सेल यहाँ पर भी है। अब समझिएगा, कुनिथा यानी कि नाम बना लिया सुनीता, आठ यानी कि मान लिया आठ, और ये साल सेल कुछ भी समझ लीजिए। तो सुनीता जो है कितनी साल की बच्ची है? आठ साल की। तो सुनीता आठ साल की है, तो कुनीता आठ साल। अब देखिए इतने सारे डांस आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है, आपको केवल दिमाग में रखना है कोई भी डांस जिसके नाम में क्या आ जाए, कुनीता, सुनीता आ जाए, आठ आ जाए, सेल आ जाए, वो सब कहाँ के डांस हैं? कर्नाटक के ही हैं। कर्नाटक में कोई भी क्लासिकल डांस नहीं है। यहाँ पर एक फोक डांस काफ़ी चर्चाओं में रहता है, इसलिए हमने उसे अलग यहाँ पर बता रखा है आपके लिए, यक्षगान। देखिए क्या लिखा हुआ है, यक्षगान। ये फेमस है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ऐसा ही एक उत्सव मनाया जाता है कर्नाटक में, विजय उत्सव। विजय उत्सव, इसे आप हम्पी उत्सव के नाम से भी जान सकते हैं। ठीक है बच्चे, इकतीसवां जिला बनने वाला है विजयनगर, एक करंट का भी सवाल बन सकता है। तो इस तरीके से हम हर स्टेट से संबंधित खबरों को आपके सामने ला रहे हैं प्यारे मित्रों, आप इन सारी खबरों को अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। एक बार फटाफट रिवाइज कर लेते हैं, अगला सेशन भी इसी से संबंधित होगा और फोक डांस लाएंगे आपके लिए। यहाँ पर मैंने बोला था आपको दिमाग में रखना है रूपा, रूपा खंबे के नीचे ढोल बजा के छोले खा रही है, खंबे के नीचे ढोल बजा के छोले खा रही है। रूपा से हो गया नूपा, खंबा थोईबी यानी कि खंबे के नीचे, ढोल छोलम यानी कि ढोल बजा के छोले खा रही है, तो याद रखिएगा, ठीक है बच्चे। मणिपुरी रासलीला मणिपुर का एक फोक डांस है और मणिपुरी यहाँ का क्लासिकल डांस है। फोक डांस असम की जब बात करते हैं तो असम की बहू रंभा झूमर पहन के पल्ला ओढ़ के भोर में सती मंदिर गई। बड़ा सही और सटीक शॉर्ट ट्रिक है, रट लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है बच्चे। कर्नाटक, सुनीता आठ साल की है, कुनीथा आठ सेल या साल, सेट कर लीजिए। यक्षगान या फिर अगर आप विजय उत्सव की बात करते हैं, हम्पी उत्सव कर्नाटक में ही है, ठीक है दोस्तों। ये मेरा कोड है मिश्रा टेन, दिमाग में रखिए, कोई भी सब्सक्रिप्शन लीजिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पहली बार आप Unacademy पर क्लास अटेंड करने जा रहे हैं तो फ्री क्लास को एक्सेस करने के लिए भी मिश्रा टेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, और अभी तक सब्सक्रिप्शन यानी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए इस चैनल को। धन्यवाद दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।